खत्रा नौर राज्यों में हुचकी है बर्ट फ्लू की पुष्टी देज़बर में मिल रहे हैं मृतक पक्षी और लखनों में भी कई जगा पर मृत पक्षी पाए गए हैं मृतक पक्षियों के जांच नहुने लाब भेज़े जा चुके हैं और यूपी में दूसरे राज्यों से भी पक्षी प्यापार पर रोक लगा दी गई है लकनाजू का पक्षी बाड़ा बंद निकर दिया गया है सैनिटाइजेशन वहां बर किया गया है तो आपको दादे देश बर में अब तक नौर राज्यों में बर्ट फ्लू के केसे सामन बर्ट फ्लू के केसे जशा मिलने के बाद पूरी तरीके से सील खर दिया गया है आप यहां पर किसी का प्रभेश नहीं किया गया है तो लखनाजू का पक्षी बाड़ा पूरी तरीके से बंद कर दिया गया देश घर में यहाँ पर बर्ट फ्लू का खत्रा लगातार बर्टावा नजर आ रहा है अब तक नौर राज्यों में बर्ट फ्लू के कैसे सामने आ चुके हैं और लखनों में भी कई जगा पर पक्षी में बर्ट पाए गया पक्षी जांच के नमूने लाब भेज़ गया यूपी में दूसरे राज्यों से पक्षी व्यापार पर रोक लगा दी गई है लखनाजू का पक्षी बाड़ा बंद कर दिया गया देश भर में यहाँ पर बर्ट फ्लू की कैसे सामने बढ़तार पाए गये हैं सबसे पहले यूपी में कानपुर से बर्ट फ्लू की एंट्री वीटी जांपर जू में चार जंगली मुर्गों में बर्ट फ्लू की पुश्टी वीटी जिसके बाद से जू को पुली तरीके से सील कर दिया गया उसके आसपास के अरिया को contentment zone बना दिया गय राज्यों में आप पकिशियों की पुष्टी अब हो रहीं है अज्ञाइब सुखना जानकारी के साथ हमारे समवादाता जूरुगे हैं सबसे पहले रुख करेंगे जहांसी का हमारे साथ ऐसे सबसे जानना चाहेंगे जहांसी की अगर बात की जाए तो कितने बार्ट फलू के केसे अब तक आ चुके हैं इन मामलों के सामने आने के बाद प्रसाशन की तरफ से क्या कुछ कारवाई की गई है? जहांसी के जलातकारी इस बनाई गई है दॉक्तर कारवाई की इस्तौर नहीं है लेके जे पर दोक्टर नहीं है। लेकिंपिर भी यहां पर बाहर से आने जानों पर उक लगा दी है भार से बहानों को चच्छा किया जा रहा है जी तो यूपी में कानपूर से ही बार्ट फ्लू की एंट्री हुई आपसे जाना चाहेंगे केसिस के सामने आने के बाद अब तक कितने मामले बार्ट फ्लू के कानपूर में देखे जा चुके हैं और प्रसाशन की तरफ से क्या कुछ तैयारियां आगे की गई हैं कि मनिस मैं आपको बता दू कि जिस तरह से बल्फ्लू की दस तक चिडिया घर में हुई थी उसको देखते हुए यहाँ पर काया है तो चेज कर दी गई है यहाँ पर बाड़ों में चिड़काओं का काम है वो किया जा रहा है लेकिन आप जो यह बल्फ्लू की दहसत है वो तरह से कोय हो या गिद जब वहां सहर में गिरते हैं तो वहां के जो पब्लिक होती है वह वण विवाग को फॉन करती है जब की पूरी तरह से आधेस दिएगा एक कि इस तरह से अगर कोई फोन आता है तो उस पर ततकाल वहां पर जाकर उस पंचियों को उठाया जाए और जाच के लिए भेजा जाए और वहाँ पर छुलकाओं का काम किया जाए तो वन विभाग की टीम में जो लगाई गई है उनकी जो है सतरता नहीं समझ में आ रही है वो संतोस जनलक जवाब वहाँ पर नहीं दे रहे हैं ऐसे कई मामले हो चुके हैं कल परेट छेतर में जब कहुआ गिरा तो वहाँ से फोन किया गया तो वन विभाग की टीम ने वहाँ से बोला कि जब कहुआ मर जाए तब फोन करना तो कहीं ना कहीं पब्लिक में आक्रोज भी है तो वर्ल्ड फ्लू की दैसा तब सहर में भी होने दिये गए हैं और यहां पर जो वर्ल्ड फ्लू पे चड़िया घर के जो कम से कम नो सो पंचियों के सैंपल भेजे गए हैं और जब तक सैंपल की रिपोर्ट नहीं आ जाती तब तक कुछ नहीं कहा जा सकता प्रसासन की बात करें तो उर्सला हॉस्पिटल में कई बैड बन कुछ ऐसा एपॉलिट्टरी उद्द्योग पर पढ़तावा नज़रा रहा है कई बार ऐसे ऐसी सूचना जो आ रहे हैं लेकिन जासी की बात करें तो जासी में जिस तरह के बर्ड भुलू का जो खत्रा की बात करें तो खत्रा तो है लेकिन जो बनभागी टीम है और डॉक्टर वगएरा पिरसासन नहीं बता रहा है कि उनका यह कहना है कि ठंड के लोग जब लोगों ने शिकायत करते हैं तो लोग जो दुकानदार हैं उनको धंकाते हैं जी वेक जैसा कि आपने बताया कहीं नहीं कहीं अभी भी एक बड़ी लापरवाही वान्विभाग के तरफ से देखने का मिल रही है जब यहां पर मेरत पक्षी पाई जाते हैं और यहां पर जिस तरह से यह कल पहला केस आया जो परेड का सबसे बड़ा मुर्गा मार्केट है और अंडा मार्केट है वहां पर ऐसी इस्तिति देखने को मिली है कि कवह गिरता है और यहां पर पबलिक के दारा फोन किया जाता है तो फोन पहली बात उठता नहीं जब इस तरह से चौपट हो जा रहा है प्रसासन की तरफ से जो अंडे और मुर्गे की दुकाने बंद तो करा दी गहीं लेकिन रेस्टोरेंट जो कानपुर में है वह रेस्टोरेंट सुचारू रूप से पूरी तरह से चल ला है जहां पर चिकन और मुर्गा पूरी तरह से कहीं ने कहीं वह सहर में भी पहुंचने की संभावना जता ही जा रही है मनीज इसे सब्सक्राइब बात की जाए तो बड़ी बड़ी दुकाने थी यहां पर मुर्गे की दुकाने थी तमाम लोग बीचा कर दे थे उन्होंने अपनी दुकान को शिप्ट करके छोटी चोटी गलियों में बेदिया है जिससे लोग परेशान है उन्होंने कई वार सिकाज की है लेकिन यहां का परसासन उनकी बात नहीं सुन रहा और अगर सिकाज करते हैं जो दुकानदार हैं तो शिकाज कारता को उतको धंकाते हैं माने की धंकी भी देते हैं लेकि जहासी में अभी है वर्ड फुली से ऐसा कैस नहीं आए लेकि इस टाइम सरजी की बात करना है सरजी तो बहुत ने इस लेकिन इन पक्षियों को यह यहां की नदिया है और किसी भी व्यक्ति में किया भी तक कोई केस बाठ्टलू का अब सामने आया कि देखे प्रसासन की बात करें तो प्रसासन यह पूरी तयारिया कर ली है जगे जगे पर जा कर दुकांए जो है देखी जा रही है कि दुकाने खोल तो नहीं है अगर ऐसे लोग को चोई प्रसासन पूरी तरे से लगा हुआ है लोगों को जागरूप कर रहा है और अभी तक ऐसा जो है कोई केस कानपूर में देखने को नहीं मिला है फिलाल चिडिया घर से कम से कम 900 जो है पच्छियों की रिपोर्टे भोपाल भेजी गई है अब जब तक उसकी रिपोर्ट नहीं आ जाती तब तक कुछ भी कहना संभव नहीं है चिडिया घर को पूरी तरह से बंद रखा गया है कोई भी दरसक हो दरसकों पूरी तरह से बंद कर दिया गया है मैंनेज बिल्कुल चलिए सबसे जँना चाहेंगे के सामने के बाद अब क्या कुछ सतरक्ता प्रसाश्चन की तरफ से देखने को मिल रही है और जो सांपल्स हैं कितने सांपल्स अभी तक भेजे गए कितने पौस्ट से पाएगए लेकिन अभी तक उन पक्षियों की जाँज जो आई है उनका कहना है कि बड़ फुलू से इनकी मौत नहीं हुए लेकिन बनभाग की बात करें तो जासी में इस तरीके डर का माहौल बन गया है लोगों ने जो चिकन खाना बंद कर दिया है लेकिन बनभाग की बात करें तो बनभाग का डीला रवाया है बनभाग की जो लोग हैं वहां के करमचारी है लोग जब फॉन करते हैं कोई पक्षी मरता है तो फॉन नहीं उठाते हैं बिलकुल जैसा कानपूर में हालात है जिस तरीके जाती में भी इस तरीके खालात है पन्भा की टीम की लापरवाई देखी जा रही जी बिल्कुल अभी तक तो चुड़िया घर में जो दस्ताख हुई थी जिसको लेकर सतरता भी बढ़ती जा रही थी लेकिन अब जब गली महलों में पंचियों के गिरने की बिमार होके गिर रहे हैं उसको लेकर लोगों में पूरी तरह से देशत व्यापता है कोई भी जो पंची गिरता है तो लोग वन विबाग को फोन करते हैं वन विबाग को यहाँ पर जागरूप होने की जरूरत है जो पब्लिक यहाँ पर फोन करें वहाँ पर जो टीमे बनाई गई गई वहाँ ततकाल पहुचकर जो इस तरह की घटनाय हो रही है उसको यहाँ प जो है सारे पच्छियों की रुपोटे भेज दी गई है यहां पर पूरी तरह से सतक्ता बरती जा रही है और सबसे बड़ी बात है यहां कि जो बड़े-बड़े रेस्टोरेंट है जहां पर प्रसासन जो हाथ नहीं डालना है वहां पर भी हाथ डालने के जरूरत है क्योंकि बीमारी इस ऐए चोटी या बड़ी नहीं होती है तो यहां पर जो छिकन की रेस्टोरेंट है जहां चिकन और मुर्गे का सेवन किया जा रहा है उस पर लगाम लगाने की ज़रूरत है कहीं कहीं नहीं इस तरह की कोई लापर्वाईज जो बढ़ा सकती है तो उसको लेकर र करकार की कोई भी यहां पर वैक दियाता है तो उसका जो है तुरंत यहां पर उप्चार करने के बिवस्ता भी करा दी गई है मनेज अगर बात की जाए तो कहीं ना कहीं कोरोना कार में उद्योगों को भारी नुकसान पहँचा बर्ट फ्लू के केसे सामने आने के बाद अब आ करने अगर दीखे के लोगों की बात करें ने कोरोना के परेशान अभी तक भी अबी तक के साने लगे हैं लेकिन बर्ड फुलू की बात करें तो बर्ड फुलू जहासी में अधिगारी के कहना है कि नहीं है लेकिन लोगों में डर है डर का महौल बना हुगा है लेकिन अभी तक जो कोरोना के टीका लगने की बात करें टीका लगने के बाद अब क्या महौल बनता है लेकिन जिसरी के बर्ड ची सब्सक्राइंब मर्टोह की Колतरी स welcoming तो पहुंचे और उनको उठाए आए उनकी जास करा चाये उनको दफनाये जाए। आपसे जाना चाहेंगे अब कब तक ये जू बंद रहेगा क्या कुछ आदेश दिये गए प्रसाशन द्वारा दिकें जब से ये रीपोर्ट आई है यहाँए यहाँपर एक सबसे बड़ी बात है कि जब ये पंच्छी यहाँपर मरे थे चड़िया घर को उसी समय बंद करदेना चाहिया था लेकिन कम से कम जब यह पंची मरे तो उसके बाद दो से तीन दिन यहां पर जो है जू को खोला गया जहां पर आज से दस हजार दरसक यहां पर आकर और चड़िया घर घूम कर गए थे तो कहीं न कहीं यह भी एक बड़ी लापरवाई थी कि जिस तरह से बाले को तो बंद किय गया था लेकिन जो एक किलो मीटर का दायरा अब कंटेंटमेंट जोन गोसित किया गया है इसको उसी समय कर देना चाहिए था रिपोर्ट आने से पहले अगर उन दो तीन दिनों की इस्तिती में कोई भी अगर इसकी चपेट में आया होगा तो उसको डोड़ना मनीज बहुत दिन तक जो है दरसकों को चड़िया घर में प्रवेस नहीं दिया जाएगा लेकिन इसके बावजूद भी दूर दूर से लोग आते हैं जिनको इसके बारे में जानकारी नहीं हो पाती है वो लोग आ रहा है और दरसक यहां से मायूस होकर लोट रहे हैं अगर बात करी परतर है यहांपर जो है मुर्गे की और अंडे की काफी को सब्सक्राइब है जिसको लेकर यहां पर वियाप़ारी में रोस próxim में पर नहीं हो रही है पर है यहांपर अी Yeah कि आपने बताया लगाता है जहासी में कई पक्षी इम्रत पाए गए हैं कई ने कहीं विग्यानिकों का कहना है डॉक्टर्स का कहना है कि ठंड की और जासे लगाता है इनकी मौत हो रही है लेकि आपसे जाना चाहेंगे इसको लेकर कि लोगों में कितना जादा डर व्याबत है कितना भाई व्याबत है और क्या कुछ चाहते हैं क्या कुछ मांग करें और क्या कुछ तैयारियां अब प्रुसाशन की तरफ से देखने को बिल रही है इन मौतों के बाद देखें मैंने आपको बताया कि जिसे कौरोना कालते लोग जूढ़ रहें आज भी जूढ़ रहें आज भी परिशान है लेकिन जिए वर्ड फुलू का जुसरी की जू खत्रा जो जू मुटवरें पक्षियों की मुटवरें इसे लोग डरी होगी हैं इसकी सिकाद भी लोग क ट्वक्राइब को मीटिंग करके उनको पता नहीं है लेकिन उनकी सिर्प कागजों में तेश्टी में गूं रही है लेकिन आपकी जाती में जिसे लोग परिशान है जैसे कि छोटी दुकानदार 실파 दकानों को बंद करा है तमाम लोगों को लेकिन जो बड़ी दुकानस को मूरिय वगयरा बेचने वालों की दुक्तुर 63